जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। ये शाम का समय है और मैं कॉलेज पे ही हूँ। बच्चे ट्रेनिंग के लिए आने वाले हैं, स्पोर्ट्स वाले, तो उनके लिए रुका हूँ। कुछ कमेंट्स थे जो आपको जवाब देना ज़रूरी था। पहला कि पेपर कब होगा, कुछ न्यूज़ यूट्यूब चैनल्स बता रहे हैं कि पेपर होने वाला है या डेट आ गई है, अभी ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। तो इसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहिए और आपके पास तैयारी करते रहिए, ठीक है। और एक कमेंट्स ये आया था कि आपका कॉलेज आपके घर से कितनी दूर है। तो मेरा कॉलेज मेरे घर से तीन सौ पचासी किलोमीटर है, तीन सौ पचासी किलोमीटर, ठीक है। प्रयागराज से अगर महाराजगंज निचलौल का अगर देखेंगे तो तीन सौ पचासी किलोमीटर पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए कहता हूँ पढ़ लीजिए, नहीं तो अगर मेरिट में नहीं आएंगे आप लोग तो मेरी तरह घर से दूर आ जाएंगे, ठीक है। और अधिकांशतः जो बच्चे होंगे, बच्चियाँ होंगी, वो ट्वेंटी फाइव प्लस होंगी, पारिवारिक जीवन जी रहे होंगे कुछ लोग, कुछ लोग की नई नई शादी होगी या शादी हो चुकी है, बच्चे होंगे, तो सबको छोड़ के इतनी दूर आना पड़ेगा, ठीक है। तो मेहनत करते रहिए, मेरिट लिस्ट में नाम लाइए, जॉब पकड़िए और अपने घर के नज़दीक रहिए। घर के नज़दीक हैं आप, अगर होम डिस्ट्रिक्ट में है तो इससे बढ़िया जॉब किसी की नहीं है, ठीक है। आ, मैं आप लोग बिल्कुल साफ साफ बात करना चाह रहा हूँ कि टीचिंग लाइन में कोई अदर इनकम नहीं है, केवल पेमेंट को छोड़कर अदर इनकम नहीं है जैसे और विभागों में है, ठीक है। केवल आपको पेमेंट पे ही निर्भर रहना पड़ेगा। और टीचिंग के बाद इतना आ, समय है कि आप बिजनेस कर सकते हैं, दूसरा कुछ काम कर सकते हैं, और खेती का अगर करना हो तो खेती कर सकते हैं, बच्चियां पढ़ाई कर सकती हैं, बहुत पर्याप्त समय है। अदर बिजनेस कर सकते हैं, शॉप डाल सकते हैं। लेकिन जब आप घर से मेरी तरह दूर रहेंगे तो मुश्किल है, तो आपको रेंट पे किराया भी लेना पड़ेगा, आ, बहुत दिक्कतें हैं। क्योंकि मैं तो मेरा सेकंड जॉब है मेरी, तो मेरे को इतना महसूस नहीं होता है। लेकिन इस एज ग्रुप में परिवार के साथ रहना, मदर फादर के साथ रहना ज़रूरी है। फिर भी कोशिश करिए नौकरी मिले आपको, और नौकरी कहीं भी मिले ज्वाइन कर लीजिए और मेहनत करते रहिए। अगर आप मेरिट लिस्ट में आ जाएंगे तो जो आप कॉलेज चुनेंगे उसमें मिलेगा, नहीं तो मेरी तरह तीन सौ पचासी किलोमीटर दूर, ठीक है। मैं कोई बनावटी बात नहीं बोल रहा हूँ, जो हकीकत मेरे सामने गुजर रही है, जो मैं फील कर रहा हूँ, वो मैं आपसे बात कर रहा हूँ। खासकर जो बच्चियाँ हैं, जो बहनें हैं हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग बिल्कुल लापरवाही मत करिए। आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है जॉब, क्योंकि जितनी जिम्मेदारी आप लोगों के पास है शायद उतनी जिम्मेदारी बॉयज़ के पास ना हो, ठीक है। क्योंकि आप एक सक्सेस होंगी तो दो परिवार संभाल सकती हैं, ठीक है। तो अपनी ज़िम्मेदारी, अपनी ताकत समझिए। और अभी लेटेस्ट ओलंपिक का न्यूज़ है कि मनु ने अगेन ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। तो अकेली एथलीट है जो दो ओलंपिक में दो ब्रॉन्ज मेडल है, हिस्ट्री क्रिएट किया उसने। तो अपनी ताकत पहचानिए आप लोग, ठीक है। और एक चीज़ और, अगर आप मेरिट लिस्ट में नहीं आते हैं तो जैसे ट्रांसफ़र करके जाएंगे यहाँ पे, जैसे मेरे साथ के ही दो लोग, एक सोनवीर जी थे मैथ के, वो गए हैं, एक संस्कृत के किनकल सर हैं, वो ट्रांसफ़र यहाँ से गए हैं। तो ट्रांसफ़र एनओसी लेने में, डी और जे डी डी I S का साइन कराने में अच्छा खासा खर्चा है। खर्चा मतलब मीन्स आप समझ सकते हैं, यहाँ पे ऑन कैमरा बताना अच्छा नहीं है, आ, अच्छा खासा, ठीक है, मैं समझ जाइएगा मेरी बात, तो अच्छा खासा खर्चा है, तो वो खर्चे से भी बचेंगे आप लोग, ठीक है। और ट्रांसफ़र में दिक्कतें ज़्यादा हैं, तो मैं ये कहता हूँ कि एज ए बड़ा भाई कि आप लोग मेहनत करिए, परीक्षा होगी, ये कंफर्म है कि इसी साल ही परीक्षा होगी और विद इन एक महीने के अंदर ही पता चल जाएगा कि पेपर कब होगा। तो जैसे दो साल आपने इतना पेशेंस बना के रखा, इतना धैर्य बना के रखा, कुछ महीने और, ठीक है, कुछ महीने और, कुछ महीने और तैयारी करते रहिए, बिल्कुल भी लापरवाही मत करिए। मेरा काम है आप लोग बताना, अगर लापरवाही करेंगे तो नुकसान आपको होगा, हमें नहीं। मुझे जो तनख्वाह मिल रही है वो मिलती रहेगी, मेरा काम है आप लोगों को जगाना, तो ठीक है। तो आप लोग जाग जाइए और मेहनत करते रहिए, उसमें कोई लापरवाही मत करिए। पेपर हो जाए होगा, डेट अनाउंस होगा तो आप लोग पता चल जाएगा, मैं ही आप लोग बता दूंगा, ठीक है। और कोशिश करूंगा जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो उसको डालने की कोशिश करूंगा, लेकिन धैर्य बनाए रखिए, ठीक है। आप लोगों से बस एक हाथ जोड़ के यही रिक्वेस्ट है कि लापरवाही बिल्कुल मत करिए, प्रैक्टिस सेट लगाते रहिए, आ, अपना एवोल्यूशन करते रहिए आप कितने पानी में हैं, ठीक है। अगर बातें अच्छी लगी हों, बुरी लगी हों तो कमेंट्स पक्का करिएगा, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा और मेरिट लिस्ट में आने की कोशिश करिएगा, ठीक है। खासकर जिनका परिवार है, जो, जो बैचलर है उनका तो चल सर्वाइव कर सकते हैं, लेकिन जिनका परिवार है उनके लिए थोड़ी दिक्कत है, क्योंकि टीचिंग लाइन में पेमेंट के अलावा और कोई भी इनकम नहीं है। और इतना समय है कि आप पढ़ाने के बाद बिजनेस कर सकते हैं, अदर काम कर सकते हैं, खेती कर सकते हैं। हाँ, कोचिंग अथराइज नहीं है, कोई कोचिंग पे भी ध्यान मत दीजिएगा कि कोचिंग पढ़ा लेंगे, कोचिंग अथराइज नहीं है, ठीक है।
तो ये जी चीज़ें थी जो मुझे आप लोग बताना था। अगर इसमें कुछ क्वेरी होगी तो आप लोग से मेरे पूछिएगा। ये <laughs> कॉलेज कैंपस ही है, ये मेरा ऑफिस है, बस बच्चे आ गए हैं, अब स्टार्ट करेंगे प्रैक्टिस। हाँ, और कुछ लोग पूछते हैं कि मैं क्या हूँ, तो मैं एज ए फिजिकल टीचर हूँ यहाँ पे, एज ए स्पोर्ट टीचर जिसको बोलते हैं आप लोग, पीटीआई, आप लोग की भाषा में पीटीआई, <laughs> ठीक है। और तो मेरी ज्वाइनिंग भी यहीं कॉलेज में ही है। और कुछ जो न्यूज़ डाल रहे हैं उससे पहले मैं ये कहता हूँ कि मैं इस डिपार्टमेंट में हूँ तो शायद मुझे अच्छी जानकारी होगी, ठीक है। जो लेटर आएगा वो हम लोग के सामने से गुजर के जाएगा, तो, तो उसके लिए निश्चिंत रहिए, ठीक है। इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी करते रहिए और लापरवाही मत कीजिए। Thank you all of you.